खबर बिहार से है, जहां पर PFI को लेकर एनआईए एक्शन मोड में नजर आ रही है और लगातार छापेमारी की जा रही है। जी हां, patna PFI टेरर फंडिंग मामले में NIA की एक टीम darbhanga, नालंदा और मुजफ्फरपुर समेत छह जिलों के तेरह ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। NIA की एक टीम इस मामले में आरोपी नूरुद्दीन जंगी के घर भी पहुंची है। वहीं एक अन्य आरोपी मोहम्मद मुस्तकीम के घर पर भी छापेमारी चल रही है। NIA की टीम darbhanga में नेटवर्क से जुड़े मुख्य आरोपी मोहम्मद सनाउल्लाह के घर पर भी छापेमारी कर रही है। बताया जा रहा है कि NIA नालंदा और मुजफ्फरपुर में भी छापेमारी कर रही है। पीएफआईए टेरर फंडिंग से जुड़े ठिकानों पर पिछले महीने भी NIA की टीम ने छापेमारी की थी। patna terror module मामले में बिहार पुलिस ने अब तक छब्बीस लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली है। फिलहाल सिंहवाड़ा थाना क्षेत्र के शंकरपुर गांव में छापेमारी चल रही है और बिहार पुलिस ने गांव की नाकाबंदी कर दी है। यह बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, जहां पर कई जिलों में तेरह ठिकानों पर छापेमारी की जा रही है। NIA की टीम इस मामले में आरोपी नूरुद्दीन जंगी के घर भी पहुंची है और लगातार पूछताछ वहां पर की जा रही है स्थानीय लोगों से, परिवारों से। वहीं एक अन्य आरोपी मोहम्मद मुस्तकीम के घर पर भी ये छापेमारी की जा रही है। PFI से जुड़ा यह पूरा मामला है। Popular front of India connection को लेकर NIA की ताबड़तोड़ कार्रवाई जारी है।